किसान साथियों, इस ताइवान पिंक के बाग की मैं अब तक आपको चार वीडियो दिखा चुका हूँ। इसकी कटिंग हमने पाँच मई से लेकर दस मई तक की थी और जब भी मैंने स्प्रे किए थे तभी मैंने आपको एक वीडियो में बताया था। जो लास्ट वीडियो थी वो थी 416.4। आज की वीडियो में मेरा तात्पर्य आपको केवल फलों की स्थिति दिखाने का है और किसी भी फल में कोई भी रोग नहीं। देखिए कितने फ्रूट है। ये जो मैंने चौथा स्प्रे बताया था वो इसका अंतिम स्प्रे था। इसके बाद में हमने इसमें दो काम कराए हैं, मैं आपको दिखाता हूं वो क्या काम थे। आप देखिए, जब मेरी जो पिछली वीडियो थी उसमें यहाँ पर पूरे खेत में, इधर भी नज़र दौड़ाइए, पूरे खेत में कितना बड़ा बड़ा घास था। मैंने वो सब साफ कराया है। और ये पंजाब के नवा शहर का एरिया है। यहाँ पर अभी पिछले दो बार बहुत तगड़ी बारिश हुई है, परसों भी बहुत ज़बरदस्त बारिश हुई थी। इसी खेत में हम खड़े हैं और इस समय इसमें कोई भी रोग नहीं है। तो पहला काम मैंने ये कराया था कि इसमें मैंने ये घास कटवाया था उस टाइम जो पिछली वीडियो में बड़ा बड़ा घास था। दूसरा कार्य था कि मैंने इसमें जो निरंजन जेल आता है, इफ्को का आता है, मैंने एक उसका स्प्रे किया था कि उससे अगर कोई भी कीड़ा वीड़ा हो, वो जो नीम के तेल का एक्सट्रैक्ट होता है उसको कभी भी पसंद नहीं करते और उससे दूर ही रहते हैं। आपको दिखाया था कि जो fruit fly trap है वो मैंने ऑलरेडी लगाए हुए हैं। उनमें देखिए ये जो है ना कुछ मक्खियाँ आती हैं जो फंस जाती हैं, देख लीजिए आप इसमें। ये बहुत ही इफेक्टिव है चिपकू का। और सबसे अच्छी बात यह है कि मेरे खेत में इसमें आसपास जो मैंने इसका मैनेजमेंट करता हूँ, बहुत ज़्यादा कहीं भी कोई fruit fly का अटैक नहीं है। ये आपके आसपास से भी आता है। तो बाग में इस समय कोई भी बीमारी नहीं है। तीसरा जो मैंने एक कार्य किया था, मैंने दिखाया था कि कुछ पेड़ मेरे पीले हो गए थे जो लग रहे थे, तो उनमें जो मैंने स्प्रे बताया था, आज मैं देख रहा हूं कि बहुत ही कम असर रहा है और अब वो सारे पेड़ स्वस्थ हो गए हैं। आपको थोड़ा इधर पूरे बाग की नज़र दौड़ाइए और ये देखिए चारों तरफ आपको ग्रीन ही ग्रीन मिलेगा। पौधे स्वस्थ हैं, किसी भी तत्व की कोई कमी नहीं है इसमें और <clears throat> मुझे कुछ भी अब ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, जो सुरक्षा के कारण मैं इसमें करीब 15 से 20 दिन में एक स्प्रे निरंजन जल का अवश्य करा देता हूँ। चूँकि फल आ गए हैं और मेरा ये प्रयास रहता है कि फलों पर कोई भी आपका जो है ना इंसेक्टिसाइड या पेस्टिसाइड हम नहीं लगाएं, यूज करें। कितने सुंदर फल हैं और ना मैं बैगिंग करूंगा, कुछ नहीं करूंगा और इनको ऐसे ही तोड़कर मैं बेचूंगा। देखता हूं कितनी फसल आती है। जो भी लोग इसे देखने आते हैं कहते हैं इसमें बहुत फल है और आपको बहुत अच्छी आमदनी होती है। ये मेरे हाथ में नहीं है, अगर प्रकृति ने और ईश्वर ने साथ दिया तो बहुत अच्छी आमदनी मिलेगी। किसान साथियों, जिन लोगों के अच्छे फल बन चुके हैं, अगर वो चाहें तो इस समय बैगिंग का उपयुक्त समय है। आप इन्हें कम कर सकते हैं, इसमें बैग लगा सकते हैं। अगर आप बैग लगाना चाहें, जो फोम नेट बैग होता है उसको लगाएं, उसके ऊपर एक प्लास्टिक का कवर करें। जो लोग नहीं करना चाहते वो ये ध्यान रखें कि इसमें कोई नीम का आयल या हल्का सा कोई भी इस तरह का जो आप बायो यूज करते हैं उसको प्रयोग करते रहें, जिससे कि आपको ये ना लगे कि भाई इसमें कोई बीमारी आएगी। देखिए, अगर आप पहले से सुरक्षा करेंगे तो बीमारी नहीं आएगी। मुझे बहुत भाई फोटो भेजते हैं कि मेरे अमरूद में ये आ गया, मेरे उसमें फल में ये हो गया। तो उसका जो मुख्य कारण है वो ये रहता है कि देखते ही मुझे पता चल जाता है कि वो एक-एक महीने तक अपने बाग में नहीं जाते। आप अगर फलों की बागवानी कर रहे हैं तो कम से कम, कम से कम हफ्ते में एक बार अपने बाग में अवश्य जाएं और इस प्रकार घूमें कि आपको सभी पौधों की जानकारी हो जाए कि किसी में कोई रोग तो नहीं है। कुछ भाई ऐसा होता है, मान लीजिए उनके पास 500 पेड़ हैं और दो पेड़ों में कुछ प्रॉब्लम हो गई तो बहुत परेशान हो जाते हैं। कुछ चीज़ें हमें प्रकृति पर भी छोड़ देनी चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि उनकी वजह से आप सभी पौधों में कर दें। किसी अच्छे सलाहकार से बात करिए कि कहीं इसका असर मेरे पूरे बाग में तो नहीं आएगा। अगर ट्रीटमेंट करना भी पड़ा तो उन्हीं पौधों का करिए। और अगर आप सही ढंग से सीखना चाहते हैं तो अमेजिंग किसान का व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन उसकी फीस है जो आप सबको पता है। हम समय-समय पर इसकी जो फसलें होती हैं इनकी जानकारी देते हैं कि अब क्या करना है, अब क्या करना है। और उसके अलावा भी अगर आपकी कोई समस्या हो, आप बाग लगाने जा रहे हैं या आप कोई प्लान बना रहे हैं, अपना फार्म डेवलप करने जा रहे हैं, तो हम उसमें भी सलाह देते हैं। आप अमेजिंग किसान फार्म पर विजिट भी कर सकते हैं। और ये जो बाग है जहां मैं खड़ा हूं, ये बाग राहों के पास है किरपाल सागर का।
मैं महीने में 20 दिन यहाँ पर रहता हूँ लगभग, तो आप मेरे से समय लेकर आप यहाँ भी आ सकते हैं, देख सकते हैं। हम यहाँ विभिन्न प्रकार के फल उगा रहे हैं और खेती भी कर रहे हैं। किसान साथियों, अपने बाग की देखरेख करिए, सही तरीके से करिए और समय पर करिए, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। अगर समय चला गया तो आपको बहुत नुकसान हो सकता है, अर्थात फ़ायदा कम होगा। इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।